परिचय आज भौतिकी के शिक्षक प्रयोक्षाला में छात्रों के सामने हमें एक प्रयोक करने जा रहे हैं। उन्होंने एक छोटा खुपारा लिया और इसे निर्वात चार में रख दिया। फिर उन्होंने वैक्यूम पंप का स्विच चालू कर दिया। अचाना कुपारा फैलने लगा। उनके द्वारा पंप का स्विच बंद कर देने के कुछ देर बाद कुपारा अपनी मूल अवस्था में आ गया। एक छात्र ने कोथुहूल वश पूछा। श्रीमान जी क्या आप कृपिया बताएंगे कि ये प्रक्रम कैसे कारे करता है। आहां निश्चित रूप से वरुन। ये अनुगति सिध्धान्द का एक उधारन है। जब निर्वात को ओन किया जाता है तो गुबारे पर लगने वाला दाप घट जाता है। और निर्वात जार पूरा भड़ जाने तक खुबारा फैलता है। और जब वायू वापस जार में आती है तो दाब पुनह लगता है। और खुबारा अपने मूल आयतन में वापस आ जाता है। ये दाब तथा आयतन के बीच एक अप्रत्यक्ष संबंद दिखाता है। तो चात्रो हम आज अनुगती सिध्धांद के बारे में और अधिक जहंकारी प्राप्त करेंगे। उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। अनुगती सिध्धांद को परिभाशित करना। द्रवी की आनवीक प्रकृती की व्याख्या करना। गैसों के व्यवहार को समझना। बॉयल के नियम तथा चाल्स के नियम को परिभाशित करना। आधर्श गैस के अनुगती सिध्धांद को जानना। आदर्श गैस के ताप की गणना करना ताप की अनुगतिक व्याख्या करना मैक्स्वेल बंटन फलन को समझना उर्जा सम्विभाजन के नियम को परिभाशित करना विशेष्ट उश्मा धारिता की गणना करना माध्य मुक्दपथ तथा ब्रावनी गती को परिभाशित करना परिभाशा अनुगती सिध्धान्थ उन्नीस्वी शताबदी में मैक्सवेल, बोल्टजमान तथा अन्ने द्वारा विक्सित किया गया अनुगती सिध्धान्थ इस विचार के आधार पर गैसों के वेवाहर की व्याख्या करता है वे गैसों के लिए उपैक्षित किये जा सकते हैं दरव की आनविक प्रकृती किसी गैस में सभी अणू सद्रिश होते हैं, लेकिन वे अन्न गैसों के अणूँ से भिन्न होते हैं. किसी गैस के अणू आदर्श प्रत्यास्त गोलों की तरहा वहवहर करते हैं, और अणूओं के बीच की दूरियों की तुल्ना में बहुत छोटे आकार के होते हैं. सभी अणू सदैव याद्रिश गती करते हैं, और सभी दिशाओं में उनके वेक शूरने से लेकर अनंद तक होते हैं. अपनी गतियों के दौरान अणू एक दूसरे से तथा पात्र की दिवारों से भी संघट करते हैं, ये सभी संघट आदर्श रूप से तत्यास्त होते हैं. संघट के दौरान को छोड़कर अणू एक दूसरे पर कोई बल नहीं लगाते. दो संघटों के बीच अनू सदैव एक सीधी रेखा में गवन करते हैं और दो क्रमिक संघटों के बीच चली कई दूरी माध्य मुक्तपत कहलाती है. गैसों का वैवहार सभी गैसें गर्म करने पर फैलती हैं. जहां तक आयतन में परिवर्तन का संबंध है, ठोसों तथा द्रवों पर दाप का प्रभाव नगरने होता है. लेकिन गैसों को आसानी से संपीडित किया जा सकता है, वेस्थिर दाप पर भी आयतन में प्रसारित होती हैं, यदि दाप को गिरने दिया जाए. इसलिए गैस का आयतन ना किवल दाप पर बलकि इस पर लगने वाले दाप पर भी निर्भर करता है. बॉयल का नियम अधा कर दिया जाए, तो इसका दाप दोगना हो जाएगा. नियतांक ताप पर गैस की उर्जा का नियतांक मान होता है, और जब तक ताप नियतांक बना रहता है, तब तक गैस के प्रसार या संकुजन के साथ ये उर्जा बढ़ती या घर्टी नहीं है. बॉयल के नियम का इस तरह से कहा जा सकता है कि नियतांग ताप पर गैस का घंड़त्व इसके दाप से संगत रूप में बढ़ता है. पी बटे रूप नियतांग. चाज का नियम चाज के नियम के नुसार किसी गैस का आयतन प्रतेक एक डिगरी सेल्सियस दाप पर परिवर्थन के लिए 0 डिगरी सेल्सियस पर इसके आयतन के गामा यानी पी परिवर्थित होता है. यदि दाप इस ते रखा गया हो. वी बराबर वी नौट गुणे एक प्लस गामा पी थीटा जहां वी थीटा डिगरी सेल्सियस पर आयतन है तथा वी नौट जीरो डिगरी सेल्सियस पर आयतन है. उप्रोक्त सम्बंथ को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है. वी पराबर वी नौट गुणे एक प्लस थीटा बटे दो सोती हत्तर समीकरण के अनुसार आयतन तथा ताप के बीच ग्राफ एक सीधी रेखा होता है ताप के पूरे परास में आदर्श गैस इस समीकरण का पालंग करती है वास्तवी गैसें केवल उच्च ताप पर ही इस समीकरण का पालंग करती है ताप मान घटाए जाने पर ये समीकरण से विचलित होने लगती है आदर्श गैस का अनुगती सिध्धान्थ गैस में बड़ी संख्या में एक जैसे अनुग होते हैं जो छोटे, गोलिये, उदासीन तथा आदर्श प्रत्यास्त होते हैं और अनुग कहलाते हैं गैस में अनुग सभी संभव चालों के साथ सभी संभव दिशाओं में गती करते हैं अनुग द्वारा घेरा जाने वाला इस्थान गैस के आयतन की अपेक्षा नगर्णे होता है अनुग के बीच कोई आकर्शन बल नहीं होता अनुग के बीच तथा पात्र की दिवारों के साथ संघट्य पूर्थया प्रत्यास्त होते हैं अनुद्वारा संघट्यों के बीच व्यतीत किये गए समय की तुल्ला में संघट्टी की अवधी बहुत कम होती है आणविंग गती पर गुर्द्व का कदाचित ही कोई प्रभाव पड़ता है क्यूंकि उनका द्रवेमान बहुत छोटा होता है और चाल बहुत अधिक रहती है आदश गैस का ताप पादर की दिवारों के साथ अणवों के संघट्ट के कारण गैसे दाप लगाती है आईए M द्रवेमान वाले अणवों की N संख्या वाली एक आदर्श गैस पर विचार करें जो भुजाओं LX, LY, LZ वाले एक आयताकर बॉक्स में भरी है गतिज उर्जा प्रती एकाई आयतन निम्न द्वारा व्यक्थ है E बराबर एक बटे दो रो, V, RMS, वर्ग गैस का दाब निम्न द्वारा व्यक्थ है P बराबर दो बटे तीन ओफ E इसलिए गैस का दाब इसकी गतिज उर्जा प्रती इकाई आयतन के दो तिहाई के बराबर होता है। इसलिए अनु की आसद गतिज उर्जा गैस की प्रकृती पर या अनु के द्रवेमान पर निर्भर नहीं होती। इसकार्थ है कि समान ताबमान पर विभिन गैसों की कुल गतिज उर्जा समान होती है और प्रती अनु आसद गतिज उर्जा समान होती है। ये केवल गैस के निर्पेक्ष ताप पर निर्भर करता है। तापान को गैस के अनु की आसद गतिज उर्जा की माप के रूप में स्पश्ट किया जा सकता है। उधारन आएए एक आदर्श गैस के अनुगति सिध्धान्थ का उधारन देखें। आदर्श गैस समीकरन पी वी बराबर हार टी का उप्योग करके सार्वत्रिक गैस नियतां के मान की गणना करें। आएए इसका हल देखें कि हमारे पास है वी बराबर बाईस हजार चार सो गोड़ें दस की घाथ माइनस सिक्स एम घन। टी बराबर दो सो तिहत्तर के पी वी बराबर हार टी पी बराबर हच डी जी अब हम मानों को रखते हुए आर के मान की करना करते हैं। आर बराबर पी वी बटे टी बराबर दो कैलोरी मोल की घाथ माइनस एक के की घाथ माइनस एक यदि वी बराबर बाईस दशमलाव चार लीटा। पी बराबर एक वायूमंडल टी बराबर दो सो तिहत्तर के आर बराबर शूने दशमलाव चूने आठ दो परमाणू लीटर मोल की घाथ माइनस एक के की घाथ माइनस एक। अता सार्वत्रिक गैस नियतां का मान 0.082 परमानू लीटर मोल की घात माइनस एक के की घात माइनस एक है मैक्सवेल बंटन फलन गैस के दिये गए द्रवेमान में सभी अणूं के वेग समान नहीं होते चाहे स्थूल प्राचल जैसे की दाब, आयतन और ताप नियत हों संघट्टे अणूं की दिशा और गती परिवर्तित कर देते हैं हाला कि सामय अवस्था में चालों का वित्रण नियत रहता है बहुत से पिंडों के बने निकायों के वैवहार का अध्यान करते समय वित्रण बहुत महत्पून होते हैं आण्विक चालों का वित्रण V तथा V प्लस DV चालों के बीच अणूं की संखिया बताता है V तथा V प्लस DV चालों के साथ अणूं का अंश पट्टी के क्षित्रफल के बराबर होता है उर्जा के सम्विभाजन का नियम उर्जा सम्विभाजन के नियम के नुसार ताप ये सामय अवस्था में किसी गतिशील निकाय के लिए कुल उर्जा सभी सौतंत्र कोटियों में समान रूप से बंटित होती है और प्रतेक अणूं से प्रती सौतंत्र कोटी संबध उर्जा एक बटे दो के टी होती है जहां के बराबर वल्टज मैन नियतांक टी बराबर निकाय का निर्पेक्ष ताप निकाय की सौतंत्रता की कोटी इसे सौतंत्र निर्दे शांकोगी संख्या के रूप में परिभाशित किया जाता है जो प्रणाली की स्थिती या विन्यास स्पष्ट करने के लिए आवशक होते हैं एक निकाय की सौतंत्रतय कोटी की संख्या निम्न रूप में व्यक्त है F बराबर 3N-A जहां F बराबर 133 कोटियों की संख्या N बराबर एक अणू में परमाणूं की संख्या A बराबर एक अणू के परमाणूं के बीच 133 संबंधों की संख्या उश्मा समविभाजन का नियम इस रूप में भी स्पश्ट किया जा सकता है कि नियतांक दाब तथा दाब पर किसी दी गई गैस के एक अणू की कुल आउसद गति जूरजा इसकी सभी स्वातंत्रतय कोटियों के बीच समान रूप से बंटित होती है और प्रती, स्वातंत्रते, कोटी, प्रती अणूं औसद गती जूर्जा एक बटे दू कीटी होती है, जहां टी पराबर गैस का तापपान है. विशिष्ट उश्मा धारिता एक आदर्श एक परमाणूं गैस के एक मोल पर विचार करें. 1. एक परमाणूं गैस के लिए स्वातंत्रते कोटी की संख्या तीन होती है. उर्जा सम्विभाजन के नियम के नुसार प्रती अणूं प्रती स्वातंत्रतै कोटी औसद गती चूर्जा बराबर एक बटे दो केटी गैस के एक मूल की औसद गती चूर्जा बराबर केटी गुणे N जहां N बराबर आवो गादरो संख्या है अता U बराबर 3 बटे 2RT जहां U गैस के एक मूल का केई है D U बटे D T बराबर C V C V बराबर 3 बटे 2R लेकिन C P बराबर C V प्लास R हम पाते हैं कि C P बराबर 5 बटे 2R अताः CP बटे CV बराबर 5 बटे 3 दुई परमाणुक गैसें दुई परमाणुक गैसें के लिए स्वातंद्रतय कोटी की संख्या 5 है CP बटे CV बराबर 9 बटे 7 बहु परमाणुक गैसें इसमें तीन इस्थानांद्रिये और तीन घूंडी स्वातंद्रते कोटियां होती हैं। CP बटे CV बराबर 4 प्लस F बटे 3 प्लस F CP बटे CV बराबर R किसी भी आदर्श गैस के लिए सत्ते हैं। चाहे वो एक परमाणुक, दुई परमाणुक या बहु परमाणुक हो। माध्य मुक्द पत्थ किसी गैस के अणूं सतत, तौरित या यादरिच्चक गती की अवस्था में रहते हैं। इनमें परस पर आधर्श प्रत्यास्त संघट्ट होते हैं। संघट्टों के अत्रिक्त अणूं एक दूसरे पर कोई बल नहीं आरूपित करते। इसलिए दो क्रमिक संघट्टों के बीच चली गई तूरी नियतांक वेक के साथ एक सीधी रेखा होती है। एकल गैस अणूं का पत्थ विभेन लंबाईयों वाले छोटे-छोटे तेड़े मेडे पत्थों की एक श्रिंखला से बनता है। ये पत्थ मुक्तपत कहलाते हैं। तथा इनके माध्धे मुक्तपत कहलाते हैं। लेमला बराबर केटी बटे रूट दो पाई सिग्मा वर्ग पी जहां सिग्मा बराबर अणूं का व्यास है। प बराबर गैस का ताप है ती बराबर गैस का ताप है। के बराबर वोल्टज मैन नियतांक है। ब्राउनी कती जल या वायू या किसी अन्य तरल में निलंबित सूक्ष्म दर्शिये आकार के कड़ों की सतत टेड़ी मेड़ी या दृच्छ गती ब्राउनी गती होती है ये परिघटना रॉबर्ट ब्राउन द्वारा खोजी गए थी तथा ये अनुगती सिध्धान्त के अधार पर स्पश्ट की जाती है ब्राउनी गती बढ़ जाती है जब निलंबित कण का आकार अधिक छोटा हो माध्यम का तापमान बढ़ा दिया जाए माध्यम की शनता कम हो माध्यम का घनत्व कम हो क्या आप चानते हैं? आधोनिक उश्मा गती की के विकास के पूर्व ये विचार था कि उश्मा एक तरल है और इसलिए इसे कैलारिक कहा गया पिंड इस्तरल की एक निश्चित मात्रा धारन करने में समर्ध माने गए इसलिए हम उश्मा धारिता शब्द का उप्योग करते हैं जिसे जौसेफ बलेक द्वारा सद्रा सो पचास के दशक में पहली बार खोजा और नामकरन किया गया प्रतेक अणू अपने निकटवर्ती अणूँ पर एक आकर्शन बल लगाता है जो अंत्रा अणूक बल कहलाता है मध्य युक्त पत की अवधारणा 1858 में प्रस्तुत की गई जर्मन भौतिक वेद रुडॉल्फ क्लॉसियस ने इसे आनविक गती होने पर गैसिये पिंडों के प्रथक अड़ों द्वारा चले गए पतों की माध्ये लंबाई के रूप में परिभाशित किया सारांश उसे संक्षेप में दोहराएं। अड़ों गती सिध्धांद इस विचार के आधार पर गैसों के वैवहार की व्याख्या करता है कि गैसें तेजी से गती करने वाले परमाड़ों या अड़ों से बनी होती हैं। गैस का आयतन ना केवल ताप पर बलकि इस पर लगने वाले दाप पर भी निर्भर होता है। बॉयल के नियम के नुसार ताप नियत रखने पर गैस के किसी दिये गए द्रवेमान का दाप उसके आयतन के वित क्रमानूपाती होता है। चार्ज के नियम के नुसार किसी गैस का आयतन प्रतेक एक डिग्री सेल्सियस ताप परिवर्तन क ये लिए 0 degree Celsius पर इसके आयतन के गामा पी पर परिवर्तित होता है। यदि दाब इस्थिर रखा गया हो तो, गैस का दाब इसकी गतिज उर्जा प्रति एकाई आयतन के दो तिहाई के बराबर होता है। अडूं की अवसत गति जूर्जा गैस की प्रकृति पर या अडूं के द्रवेमान पर निर्भर नहीं होती। ये केवल गैस के निर्पेक्ष ताप पर निर्भर करता है। जल या वायू या किसी अन्य तरल में निलंबित सूक्ष मदर्शिय आकार के कड़ों की सतत तेड़ी मेडी या द्रिच गति ब्राउनी गति होती है। विशिष्ट उश्मा धारिता को नियतांग दाप पर किसी गैस की विशिष्ट उश्मा के नियतांग कायतन पर गैस की विशिष्ट उश्मा से अनुपात के रूप में परिभाशित किया जाता है।